अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें तू ने जब जीवन दिया दुख से भरा जीवन है क्यों तू ने जब जीवन दिया दुख से भरा जीवन है क्यों मा तेरा इनसान ही इनसान का दुश्मन है क्यों तू ने जब जीवन दिया दुख से भरा जीवन है क्यों क्यों चल्ड़ों मा जीवन है क्यों लुख से भरा जाए क्यों दो तू चल्म क्यों वरा जाए क्यों दिया बुख से खिती झाल झाल क्या बात है बुलेट आभी तक सोया नहीं यार नेन नहीं आती जूहीं यहां से बाहर जाने के दिन नजदिक आते हैं और जो वह सारी बात ही याद आती है क्या नहीं था हमारे पास हमारे दिलों में खुशियां थी चैर पहल थी सब कुछ अरे यार यह सब भूल जा नहीं भूला जाता दोस्ता मा की माम ता च्छोटी बैन का प्यार एक देपता समन पिता जो एक फैक्टरी के मैनेजर थे वो काली माता के उपासकती थे ठोल बजाने का उन्हें बहुत शौक था मुझे भी सिखाया था उन्होंने मुझे भूल बजाना बंद कीजिए हर गविंद बावु क्या बात है इंस्पेक्टर साथ आपको हमारे साथ पुलिस टेशन चलना होगा पुलिस टेशन क्यों हमारे पस रुपोर्ट आई है कि आपने गायर कानुनी तरीके से कंपनी का पांच-छे लाख रुपए का माल गायब किया है यह आप क्या कह रहे हैं साथ मैं तो पिछले पांच-छे दिन से आफिस गया है नहीं पुजा में आने के लिए मैंने अपने इसिस्टेंट मदन बाबू को चार्च दे विया था लेकिन मदन बाबू ने इंकार किया है है कि के मनेजर आप है जो कुछ हुआ है उसके जिम्मेवार आप है चलिए तुम्ते कर्मत करना सुगाता है मा पिता जी को पुलीस क्यों पकड़के ले गई अब क्या होगा मा कुछ नहीं होगा बिटे काली माम की रक्षा करेगी मदनला जी हुजूर क्या ये सच है कि मैनेजर हर्गविन जी ने काली पोजा की छुटी ली थी और कंपनी का चार्ज आपो दे गए थे मुझे मैंने तो साथ दिन बेमार रहने के बाद कली ओफीज जॉइन किया है ये देखिए डॉक्टर का सर्टिपिकेट बिलाया हूँ हुजूर ये बिल्कुल जूट बोल रहा है मैं सच कह रहा हूँ मैं इसे चार्ज दे कर गया था लो हुजूर अगर मैं जूट बोल रहा हूँ तो फैक्टरी के गेट पास पर इनके सिगनेचर कहा से आए हुजूर मैं मानता हूँ कि ये सिगनेचर मेरा है मेरे सिगनेचर क कमपनी का कोई भी माल बाहर नहीं जा सकता इसलिए छुट्टी पर जाते वक्त मैं ब्लैंक गेट पास पर सिगनेचर करके इसे दे गया था ताकि कमपनी के काम में कोई रुकावट नाए मैंने इस पर भरोसा किया हुजूर और इसने मुझे पज़ा दिया मैं काली मा की कसम ख जुमदार को मुझरिम करार देती है और कमपनी के लाखों रुपे का माल चुराने के जुरम में दफा चारसो बीस तादीरात हिंद के ताहित पांच साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाती है नहीं हुजूर यह असा नहीं कर सकते है इन्हें फसाया गया है हुजूर इन्हें फसाया गया है रुमत सुजाता रुमत पांच बरस तो देखते देखते ही घुसर जाएंगे मैं बच्चों को तुम्हारे हावाले छोड़कर जा रहा हूं इनका खैल रखना मैं इस मकारी का पतलाज जरूर लूँगा मदलाल जरूर लूँगा किता जी को पांच साल की सजा हो गई और हमारी जिंदगी मुसी को तुम्हें खिर गई मेरे लिए तो जीना मुश्किल हो गया स्कूल में बच्चे मुझे चोर का बेटा चोर का बेटा कहने लगे इसका बाफ चोर है इसका बाफ चोर है जब बरदाश्ट ना हुआ मैं स्कूल छोड़कर भग्या तुम्ही घर पोँचा मा के चिलाने की आवाज सुनाए दी बच्चो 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 ज्यों चिला रही है कौन बचाएगा तुए यह बच्चो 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 बच् मा, छोड़ दो मेरी मा को रहा जा रही है, क्यों चिलाती है रानी करके छोड़ूंगा तुझे रानी चोड़ दे चोड़ दे चला जा कमीरी, दिखल जाया थे सुवर के बच्चे अगर तुझे जेल नहीं भीज़वाया ना, तो मेरा नाम भी मजनलाल नहीं अब क्या होगा मा? कुछ नहीं बेटा हम यह शेहर छोड़ कर चले जाएंगे रोको टागा पुलीस तकिश्तु छुटा अब कर दो आप कहा वो आपका छोक्रा? कहा भगा जी आपसे? धोलड़ो उसे जहीं जहीं धालियों में छुप्ट्या होगा वहूँ ज़दी करो इस तरह नन्हा सा राकेश्तु पुलीस के दर से भाग किया और फिदन लोटा और इस तरह भुला भाला राकेश्तु दो नमबरी पुलेट बन गया लेकिन भूलना सका अपनों को जगा जगा ठुना जगा जगा तलाश की सें मेरी पीता, येरी पहन, मेरी माँ क्या हो शुजाटता भैन, तुम्हारी तव्यत तो ठीक है अरे तुमको तो त्येज बुखार है वो कुछ निया ठीक हो जाएगा क्या खाक ठीक हो जाएगा दो दो पैसे के लिए रात रात भर जाकर जो ओवर्टाइम करती हो ना ये उसी का नतीजा है क्या करूं बहें बेटी कॉलेज में पढ़ती है पैसत चाहिए ठीक है लेकिन अपनी सेहत का तो ख्याल रखो चलो चलो घर जाओ आज नो ओवर्टाइम चलो उठो चलो अरे मा आज इतनी जल्दी आ गए अभी तो दसी बज़े है आज खाम ज्यादा नहीं था ये रोज रोज ओवर्टाइम करके क्या हालत बना ली है अपनी कभी सोचा है मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ तुम्हे क्या हुआ है मैं अच्छी तरह जानती हूँ खेर तुम हाथ मुदो दोलो मैं तुम्हेरे लिए खाना गरम करना नहीं ये सब तुझे करने की जरूरत नहीं मैं खुद कर लूगी तु सिर्फ मन लगा के पढ़ाई किया कर देखो मा मैंने तैय कर लिया है अब मैं पढ़ाई छोड़ दूगी और नौकरी करूँगी नहीं गीता नहीं देख चंद दिनों की ही तो बात है तुपड़ लिखकर काबिल बन जाएगी न तो मैं अपने आप काम चुर दूँगी लेकिन मा देख गीता तेरे पिताची की ख्वाइश थी कि हम अपने बच्चों को उँची सी उँची तालीम दिलवाएंगे तेरे पिताची का सपना तुझे पूरा करना होगा मा अपने तुझे पूरा करना होगा हरा अब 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 मुआ चण बोल रहां क्या ख़बर है जीत सेंग तब ठीक है जेड़ जेड़े डिकोस्टा की लॉंच आने वाली है और हमने सब तयारी अगर रखी है कम से कम 20 लाग रुपए का माल है इसमें आज तो काली जड़ों से बहुत खुश हो जाएंगे ठीकोस्टा साथ लगता है रूप चल को हमारी ख़बर नहीं लगी वरना उसका फिल्ला जीत सींग हमें डूटने के लिए जरूर आ जाता है अपनी लॉंच लोग तो डिकोस्टा तो उन चारा तरफ से घेर लिएगा आओ सुझा साथ तो जो बादब मेरें एक शारे पर सब के सब पूंदी जाओगे अगर जान प्यारी है आपनाल को वही छोड़कर नदी में गुचाप ये लीजे, पूरे 20 लाग कामाल है वेल डान, जीट सेंग, वेल डान थांक्यू सर्जे, वो हराम जदा काली चरन तो अपना सर पिट लेगा कौन, कौन है ये, कौन है ये रूपचन, जो हमेशा हमारा माल लूप कर ले जाता है काली चरन से टकराने की जुर्रत करता है उसे हमारे किसी आदमी ने देखा नहीं है सर, उसका खास आदमी जीट सिंग, वो ही सब काम करता है जीत सिंग जो काम कर सकता है वो काम तुम क्यों नहीं कर सकते क्यों है जानते हो क्यों जानते हो क्यों कि तुम बूड़े हो चुके हो बूड़े तर हमको एक चांच दो हम उसको मसल के रख देगा ना ना हम नहीं चाहते कि तुम पुलिस की नजर में आओ तुम हमारे बोडी गार्ड हो इसलिए बाहर नहीं निकल सकते और दून्दो ऐक आएसा नवजवान जो रूप जनके साथ टक कर ले सके समय नो भाई सलाम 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 sit down I say sit down तुम दोनों आज डेहा किये जाते हो शुक्रिया साहफ यह रही तुम्हारी जेल की मझदूरी और यह तुम्हारा सामा क्यों मेरा है साहफ और यह बिए यह बुलेट कहा है और बुलेट यह तुम्हारा लॉकेट देखलो वहीg L.A. बिल्गुल ठीक हैँ न खर्ड़ी लगे बुलेट मतलब यह सर अगर हर कोई आना छोड़ दे तो आपकी नोक्रिगा क्या होगा इसलिए दूआ किजिए कि मैं जल्दी सेधर आऊं ताकि आपसे मुलागात काने का मौका मिल जाए नमस्ते सर चल भाई जल्दी जल्दी निकल लो पुल्दो चेज से तो निकल आये हैं लेकिन आप जाएंगे कहां मेरे घर में तेरा घर भी है अब बोलने में थोड़ी गलती होगे मेरा मतलब मेरी भैन का तेरी बहन भी है हाई अर मैंने दिल को बताये नहीं ले देक एक भैन ही तो है मेरी बहुत अच्छी सीधी साधी सवार की मीठी हराम जादे घर में मा भैन नहीं है जो हमको छड़ने चलाया नहीं तूने सोचा होगा लक्ष्मिय अकेली है गरीब है बस्ती में रहती है इसलिए सस्ती भी होगी क्यों मेरी बैंट लक्ष्मी वाकी बहुत सिधी है नहीं नहीं मैं जाता हूँ अभी तो मैंने तुझे सिर्फ चाय पिलाई है दो पने एक मटन चॉम भी तो खाके जा साला जबान के लिए क्या मिठी है यार फिर किसी ने यहां मस्ती की तो लाक मार के हवा में ऐसा उचाय लूंगी कि हावडा ब्रिच में जाके उल्टा लटक जाएगा समझे लक्षमी कैसी हो मेरी बैन अरे तुम आओ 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 आज कितना बड़ा शुब दिन है मेरा भाई तीरत यातरा से वापस आया है और मेरा हाल चल पूछ रहा है तेक लक्षमी मने कसम खा ली आज से कोई बुरा काम नहीं करूगा कभी जेल नहीं जाओंगा तेरी कसम बे शर इंगती यह कौन है यह मेरा दोस्त बुलेट बुलेट यानि बंदूग की गोली वावा क्या नाम है लगता हो तोप खाने में पैदा हुआ था मजग नहीं लक्षमी बुलेट बहुत अच्छा लड़का है मेरे साथ जेल में था ऐसा क्यों नहीं अच्छा लड़का नहोता जेल में क्यों होता चोर का साथी ग्रहकट फैर यहां किसलिए आया है बात यह लगत के पास रहने के लिए कोई जगा नहीं आ इसलिए तुछ यहां ले आया लक्षमी क्यों नहीं यह धरम शाला जो है तू अपने जैसे चोर उचको को यहां लेकर आएगा और मैं पका पका अब बाहर यहां से निगा चुप कर ला अरे गलत मा सौँआ जो पैसे की भूकी नहीं हो तो जरा गुस्से में अरे क्या गुस्सा में क्या बात करते हैं तू मेरे भाई के साथ ही आया था इसलिए मैं तुझे रहने की जगा दे रही थी और तू मुझे पैसो का रूव आया लेकर आती हूं कि देखा मैंने पहली पुला था ना बहुत अच्छी लड़के बहुत बीठी रुपान है अंदर चाथ यह मुझे दे दे पैजा पैजा मान गया यार क्या मान गया भाई मेरा नाम तो बुलेट है लेकिन तेरी बैन एक एटम बॉम है एटम बॉम लेक अधियारी अकेली जिंदेगी बिता रही है इसलिए अपन भी सोच रहा है कि कोई इमांदारी का धंदा करें आइडिया तो बहुत अच्छा है लेकिन क्या धंदा करेंगे हम लोगों तो दो नूंबर के अलाब आता ही कुछ नहीं है कि अधिया क्या आइडिया हाँ हम लोग एक चाय के दुकान खुलेंगे और यह लक्समी हम लोगों की मदद करेंगी आओ हुजूर खाओ हुजूर खाके जरा देखो हुजूर यह खाना तुम एक बार खाना तो है एक बहाना बेचते हैं हम प्यार आओ हुजूर खाओ हुजूर खाके जरा देखो हुजूर यह खाना तुम एक बार खाना तो है एक बहाना बेचते हैं हम क्या आपके जरा देखो हुजूर ये खाना तुम एक बाद भाई जान भादी जान श्रिमति श्रिमान बंगाली खाना पंजाबी खाना मदराशी खाना सभी आगर्मा घर्रम मिलेगा नेकी और महनत के बल पर करते हैं गुजारा करते हैं गुजारा बंधू करते हैं गुजारा छोटी सी दूकान देखो देखो दिल हमारा देखो दिल हमारा बंधू देखो दिल हमारा कंदूरी भी है रुमाली भी है जो हो तुम्हें दरकार स्वागत का हमको खिदमत का हमको मौका दो एक बार आओ हुजूर खाओ हुजूर खाके जरा देखो हुजूर ये खाना तुम एक बार जोरू अगर जाडू मारे निकल मुए घर से जब देखो तब पीखे आ जाता है जोरू अगर जाडू मारे बुरा मत मनाना बुरा मत मनाना भया बुरा मत मनाना त्यारते की जीवर तुमको खिलाना ये खाना खिलाना ये खाना भया खिलाना ये खाना पका पका के रोज ही खाना विचारी रोज पकाती है पका पका के रोज ही खाना बीवी जाए और उसको भी तो छुट्टी चाहिए हफते में एक बार आओ हुजूर खाओ हुजूर खांके जदा देखो हुजूर ये खाना तुम एक बार बड़े बड़े होटल देंगे महीनों पुराना खाना छोटी सी दुकान ये देगी ताजा ताजा खाना भया गर्रम गर्रम खाना खाने में दम है कीमत भी कम है खाना लजज़ता मौल तो चोखा देंगे पर हम देंगे नहीं उधा आओ हुजूर खाओ हुजूर ठाके जदा देखो हुजूर ये खाना तुम एक बार खाना तो है, एक बहाना बेचते हैं हम प्यार ठाके जरा, देखो हुजूर, यह खाना तुम एक बार ठाके जरा, देखो हुजूर, यह खाना तुम एक बार एक, दो, तीन, चाएद आप लिगों के 40 रुपया हो गएiantes हमसे पैसा मांगता है क्यों नहीं मागूं लगता है नया है पुरादा होता तो क्या होता ही को जरूर पहचांगता इनका हुकम जिसने नहीं माना उसका फटा सर का कोना कोना इनका नाम है फाटा उस्थाद समझ गया लंका इसे के दो अगर यहां धंदा करना है तो हमें सलामी देनी होगी पांच हदार नकत दो बोतल पहली धार का माल और हर मैने पांच रुपया समझ गया देखो भाईया हम अपना असली धंदा छोड़के इस धंदे पर उतार आए अगर फिर से हमको असली धंदे पर जाना पड़ जाए तो तुम लोगा क्या होगा क्या होगा तुम्हारा नम लंका है ना शिलंका पहुच जागा तुम्हारे फटा उस्ताद बीच से मुई का छू कर दोकि कर गाईया है विर स छधने पलाए वैज प्रशुम चाईया है विर अगर पाच हजार रुपयान नकातु जो पहली जो पान्सो रुप ने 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 चल बढ़ जा बट बुलेट ये नलका का क्या करूँ इसे जाने ते जा फटार दोप ौप लगाए ताल ने सब कुछ बर्बाद करती है शराफत की जिना नहीं देंगे हाँ शराफत की जिना आज कल के जमाने में बहुत मुश्किल है आप कोन है इतना साथ नुकसान हो गया और आप हैंके भाशन देने आगे भाशन देने नहीं आए हूं इसके बाद कभी ऐसा नुकसान नहों उसी की तरकीब बताने आया हूं कहना क्या जाते हैं का आओ मेरे साथ बताता हूं आओ कि वो जो उची उची हमारते देख रहे हो ना उनमें जो लोग रहते हैं वो सब के सब करोड़ पुती है लेकिन इन में से कोई भी सीधे रस्ते करोड़ पुती नहीं बना लेकिन यह सब आप हमें क्यों सुना रहे हैं इसलिए कि अगर तुम चाहो तो तुम भी वहां पहुंच सकते हो देगे जब हमने फैसला किया है कि हम लोग शराफत का धंदा करेंगे कोई भी गयर कानूनी काम नहीं करेंगे देखो बुलेट आजकल के जमान में कानून वही बनाते हैं जिनके पस पैसा है आदमी पैसे वालों की पूजा करते हैं बहुत बड़े बड़े लीडर उनके आगे पीछे घुनते हैं और कुछ सरकरी अफसर रिश्वत लेकर उनके कर्टूतों पर परदा डाल देते हैं अब यह कहना चाहते हैं कि मैं फिर से दोड़म मेरी धंदा करूं और जेल जातार चक्की पीस हूं जेल वो जाते हैं जो फुटपाज पर धंदा करते हैं जैसे अज तुम लोग कर रहे थे लेकिन आप तुम वहां धंदा करोगी जहां कानून तुम्हें छू भी नहीं सकेगा इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम हमारे साथ काम करो बुलेट तुम्हारे पास जवानी है ताकत है हिम्मत है चीन लो पैसा खरीद लो शराफ़तर बन जाओ शरीफ बुला मंजूर है हमें करना क्या होगा गुट आओ मेरे साथ आओ अकता यही मकान है चलो उपर चल कर देखते हैं काहून? पान के दानी कमें चलो कर दो करद दो कर दो शर्चान को लोगा गये जो यह शूट केस में जाओ और चाल पैकेट देखे लुपिया ले लेना ओके ओके बॉस रुपे कहा है यजरो लाओ पहले माल बात में पास आओ यह क्या पीस पैकट की बात हुईती है चार कैसे पुश्यारी मत करो पैसला पहले माल बात में पैसला शिकारी जब शेर के पिजरे में आता है तब शेर जो चाहता है वही होता है शिकारी जब शेर के पिंजरे में आता है तो तयार होकर आता है और हंटर मार मार के शेर को कुट्टा बना लेता है अच्छा इसके रूपे छिलो और लाट मार के बाहर निकल लो अच्छा बना लेता है जरने बोटो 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 तुखाबरा बाद तुमा तुम्हे पिला भी डॉक्रेर से बस ले चाहता तुम्हें गर्माथ का ने बोटो आव काम हो गया वेरी गुड बल दन लेकिन बुल्टू बुरी तरह से जख्मी हो गया हाँ अस्पिटर लेके जाना पड़े ने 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 अस्पताल नहीं पोलीस का डर है मैं उसे अपने डॉक्टर के पास भेज़ देता हूँ मेरा ड्राइवर उसे ले जाएगा एक मिनिट माजान नीचे गाड़ी में जो साब जख्मी है ना उसे फोरें अपने डॉक्टर के पस ले जाओ माल कहा है यह रहा आपका माल और यह रहे पैसे यह क्या तुम्ने उनको पैसे नहीं दिये माल दिये बिना पैसे चिनने के चलकर में थे इसलिए मैं दोनों ही लेया है रियली ग्रेट चलो तुम लोग हमरे बॉस के पास ले चल दे चलो तुम सब के सब निकम में हो इतने लोग मिलकर उन दो आद्मियों को नहीं रोक सके चाच चाह तुमारी वज़े से हमारा कितना बड़ा नुपसान हुआ तस लाग का माल लूट कर दे गए वो लोग मेरी समझ में नहीं आता कि आखर काली चरण में इतनी हिम्मत कैसे आ गई सर उसके गिरों में एक नया लड़का आया है नाम है बुलट साला चीता है चीता अब इवनिंग सर जी अब ने कहा था कि कोई ऐसा नवजवान लाओ जो हमारे दुश्मन को मात दे सके हां कहां था यह हो नौजवान जिसने उन लोगों को ऐसी मात दी है कि यो जिन्देगी बर याद रखेंगे तो अब या नाम है बुलेट पुलेक्ट अरे वा नाम में तो बहुत जोर है मेरे नाम और काम में कोई फर्क नहीं है इसे जी अच्छा इतना घमंड है अपने आप पर हां जी नहीं यकीन है हमारे इस बॉड़ी गार्ड को देखा बॉड़ी गार्ड आपका माल खाख अगर बॉड़ी तो चर्वी से भर गया अब गड़ कैसा है यह तो देखने के बाद ही पता चलेगा इसकी ताकत का अंदाजा तुम्हें नहीं है इनसान के असली ताकत उसके दिमाग में होती है सिर जी जो इसके पास नहीं है वरना मुझे यहां नहीं ले आते यह भारी भर कम हाथी एक बार गिर जाए तो उठना मुश्किल है अच्छा पाके एक बार दिखा दो कि कि अधिए अधिए आपका अधि लेट गया अब अगर यह फिर से उठने की कोशिश करेंगा कि अधिए ते दूगा सटी आपके काम में हाथी की सुस्ती नहीं शेट की चुस्ती चुश्त वाव बुलेक्ट वाव वाव नाम और काम का ऐसा मेल मैंने पहले कभी नहीं देखा तुमारी बूड़ी आखों का जवाब नहीं डिकोस्टा क्या मोहरा डून कर लाया है मैं मोहरा नहीं हूँ सर्जी मैं खिलाडी हूँ वंडर्फूल अरे इसमें तो और भी मज़ा है शत्रंज मेरी होगी और चाल तुम चलोगे बोलो मंजूर मंजूर यह मुझे कहा लेया है इतना थुआ क्यों है किसी धुए के खाती तो लोग बागलों की तरह हम पर ऐसा बरसाते हैं यह है क्या है रोई जो मालास तुम लूट कर लाये हो वो माले ही बेचा जाता है आँ वो तो समझा लेकिन मेरी आखे चल रही है अब सर चक्रा रहा है पहले पहले ऐसी होता है इसके बाद नहीं होगा आदत पढ़ जाएगी तर आपका टेलीफोन अदो अलो क्या क्या जाएगा में बहा दो समझें बहुत बुरी ख़बर है पुलेट बर्टो गुजर गया क्या उसकी बहन को क्या जो बाद दूंगा आखिर वही हुआ जिसका मुझे डर था कितनी बार कहा भाईया इस सब बुरे धंदे छोड़ दो मेरी चाय की दुकान पर काम करो जैसे भी होगा दोनों बहन भाई इज़त की जिनगी काट लेंगे लेकिन उसने एक नहीं सुनी आज मेरा सब कुछ खो गया सिर्फ तुमारा ही नहीं मेरा भी सब कुछ खो गया सुक में दुख में हर घड़ी बोल्टो मेरे साथ था हमने सचाय पर चलने की कोशिश भी की थी लेकिन किसमत में ऐसा होने नहीं दिया यह क्या तुम जाने की तयारी कर रहे हो अलक्षमी जब बोल्टों ही नहीं रहा तो मैं भला यहां कैसे रह सकता हूं मैंने तुमसे जाने के लिए तुन नहीं कहा अब मैं यहां रहूंगा तो लोग क्या कहेंगे लोगों में से कोई भी इस लक्षमी को शहनाई बजाकर घर की लक्षमी बनाकर नहीं ले जाएगा तुम्हें समाज का इतना डर है तो तुम जा सकते हो मैं अकेली इस समाज की बेडियों से लड़ रही हूं और लड़ती रहूंगी किसी का सहरा मेरी किसमत में नहीं नहीं लक्षमी तुम जा बुलिट तुम्हें मेरी फिकर करने की कोई जरूरत नहीं नहीं लक्षमी मुझे माफ कर दो मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाओंगा अज से मैं यहीं रहूंगा तुम्हारे साथ तुम्हारे पास किया कहा ब्राउन का आदमी अभी तक delivery लेने नहीं आया जी नहीं और मुझे शक है कि पुलिस को हमारे बारे में पता चल गया है कोई बत नहीं तुम माल अपनी काली में से निकाल कर किसी टैक्सी में जा कर छुपा दो जीत तो मैं मालूम है कि ब्राउन का आदमी माल लेने न इन्पी मुलाकात कंटेनर गोडान में होगी सची वहीं पर काली चरण और बुलिट से मैं मुलाकात करूँगा τट्राउन आपका अमाल सब ने छुपा दिया है थांक्यू बुलिट बैंक्यू ब्रावन साब हमारे साथ धंदा करने में आपका फाइदा ही फाइदा है आपके साथ कभी मुलाकत का मुखका यह नहीं मिला तो फिर दोस्ती कहां से होगी है इसलिए तो आज हम खुद आये सिकूरूटी के वज़े से हम कई जाती नहीं है लेकिन आज बुलेट के कहने पर च तुम सर्जी को लेका छुप जाओ, मैं सालो को देखता हूं चलिए सर्जी कि ब्रची प्रेज सर्जी उपर प्रमाने पर यूपर स्केसराविस्टी नियुक्तूर में आखिए। नियुक्त पिल्क९। नियुक्त ये ज्ख्वेस करने लिए। प्रॉंक्त झाल दॉपर इसुक्त जाई। प्रॉंक्तूर जाई। कि कोस्ता, तो में समादा, आई ए. कि कि उुक समाओ, आई ए. यह पासटाइए पगवान का शुकरिया अदा किजिये सेड़ जी कि गोली हडडी के बगल से निकल गई है शुक्रिया अदा तो इस बुलेट का करना चाहिए डॉक्टर इसी ने मेरी जान बचाई ये क्या कह रहें आप जीना मनना तो भगवान के आपने है बुलेट जिस तरह तुमने अपनी जान पर खेल कर मेरी जान बचाई है न वो मैं कभी नहीं भूलूंगा कर दो क्यंकिता है बोक्त भिवान थरस था है अब मेरा फरस पूरा करूंगा एक थे कुस्दा मेरे सॉल्ट लेकर बंगले की चावी कुलेट को देदो बुलेट आज इस बंगला तो महारा है मेरा अज बोलेट तुमहारा थैक्यू शर्जीब थैक्यू कि अरे वह इतना बड़ा बंगला कौन रहता है यह अभी तक तो कोई नहीं रहता आप लेकिन कुछ तिन और बाद यानि के शादी के बाद हम दोने आ रहेंगे अच्छ में यह बंगला सिर्जी ने मुझे इनाम में दिया है कैसा लगा बहुत अच्छा है बहुत पसंद आया है लेकिन यहीं थावी है थावी क्या कि बड़े बंगले में जाडू दे देते मेरे तो कमरी चूट जाएगी हम हां धर के काम करच MON के लिए बाहर की अदमी हो अरे ऑगा घर के काम के लिए बाहर के अदम्य रखे जाएंगे तो मैं बैठ के क्या कर elected C да तुम सिर्फ मुझसे प्यार करोगी यार करने की फुरसत है तुमें जनाब रेम करने के लिए तो फुरसती फुरसत है होटो पे तुमने प्यार लिखा है पहली पहली बार मैंने जाना जीवन क्या है पहली पहली बार होटो पे तुमने प्यार लिखा है पहली पहली बार मैंने जाना जीवन क्या है पहली पहली बार पहली पहली बार जो भी कमी थी पूरी कर दी जीवन में तूने आके सुधर गया मैं सवर गया यार मेरे क्या तेरा पाके हर सपना साबार हुआ है पहली पहली बार होटो पे तुमने प्यार लिखा है पहली पहली बार मैंने जाना जीवन क्या है पहली पहली बार पहली पहली बार सार जहां का भुसन सिमटके रूप में तेरे आया इस दो आपके रूप में तेरे आया इस दुमने बार इस दुनिया में प्यार है जितना आप में तेरी पाया सारे जहां का फुसन सिमट के रूप में तेरे आया इस दुनिया में प्यार है जितना आप में तेरी पाया मुझे को अपना पता मिला है पहली पहली बार होट पे तुमने प्यार लिखा है पहली पहली बार मैंने जाना जीवन क्या है पहली पहली बार पहली पहली बार साथ तुम्हारा अगर ना मिलता राहों में हम हो जाते साथ तुम्हारा अगर ना मिलता राहों में हम हो जाते भटके दिल को रस्ता मिला है पहली पहली बार होटों पे तुम्हे यार लिखा है पहली पहली बार मैंने जाना जीवन क्या है पहली पहली बार पहली पहली बार ये कैसर जी आप मुझ पार जासुसी कर रहे हैं क्या कह रहे हो तुम्हारी जान बचाई और हम तुम्हारे उपर जासुसी करेंगे ये तुमने सोचा कैसे फिर हमारे गाने का वीडियो टेप आपको कहां से मिला आरे नहीं मैं उधर से गुजार रहा था दूर से तुम दोनों को बड़े प्यार से गाते हुए देखा इतिफाक से कैमेरा में ने पास था सोचा तुमें एक सप्राइज दूंगा मैं तो जटका ही खा गया था आम सॉरी कोई बात नहीं है और बताओ मकान कैसा लगा है जी बहुत अच्छा और लक्षमी को तो मुझ उसका नाम लक्षमी है जी हां बहुत अच्छा बहुत अच्छा लगता है तुम दोनों में प्यार है तुम तयार हो गए चलो मेरे साथ कहां काली मंदिर काली मंदिर क्यों मैंने मनत मंगी है कैसी मनत यही कि तुम्हारी मा और बहन तुम्हें वापस मिल जाए चलो च्छाओ जो दयाओ की तेरी मेरे संग संग चले च्छाओ जो दयाओ की तेरी मेरे संग संग चले तनहा मैं खड़ा रहू तू पाने के मुकाबले फस रहे हैं क्यों अंधेरे रोती हर किरन है क्यों मा तेरा इनसान ही इनसान का दुश्मन है क्यों तू ने जब जीवन दिया दुख से भरा जीवन है क्यों माँ लक्षमी मेरी माँ अरे भाई जड़ा देख के तो चलिए क्या गाड़ी के नीचे मरने का है भाई जी अभी जो माजी आपसे बात कर रही थी क्या उने जानते हैं आहां बहुत अच्छी तरह से जानते हैं वो तो हमारी दुकान से हमेशा फूल लिया करती हैं कहां रहती हैं आम उनका पता अभी आपको देते हैं कहिए आप तुम गीता हो ना हां लेकिन आप मेरी बहन कितनी बड़ी हो गई कौन भाईया हां रे भाईया मेरी बहन ने मुझे पैचान लिया भाईया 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 मा, मा देखा कौन आया है कौन आया है मा कौन भाईया सुझार भाईया मा कहां गोनें तरुई कहां गोनें मा वाईया पीटा भाईया मा की पातर्वाईया अजर्वा जेल से छुटने के बाद, वो घड नहीं लौटे है, क्या, आ बेटा, चल अंदर चल लेकिन मा, तुम लोगों ने इतने दिन पिताजी के बगर काटे कैसे, मा एक कार्मिन साक्टरी में काम करती है, और मैं दो एक टुशन करके पढ़ाई करती हूं, चानता है राकेश, कीता ह हमेशा फर्स आती है, फिर भी पढ़ाई छोड़ना चाहती है, क्यों, पढ़ाई क्यों छोड़ेगी, अब मा इस उमर में कब तक काम करेगी भाया, इसलिए मैं चाहती हूं, नहीं नहीं, तू पढ़ाई करेगी, और आज के बाद मा सिर्फ आराम करेगी, आप से इस घर की जमेदारी मेरी, लगता है कोई आया है, यहले, चल पिले, कौन, नमस्ते शुजाता देवी, नमस्ते, कन्ययनाची, भाड़ी के लिए आपको दू-चार दिन रुखना पड़ेगा, दू-चार दिन, दू-चार दिन कहते हैं, तू-चार मेने बिद गए, क्या करूँ, कर यह सुजाता दिन, जिसके घर में जवान खुबसूरत लड़की हो, उसकी भाला क्या मजबूरी हो सकती है, कर नहीं अलाल जी, नाराज की होती है, सुजाता दिन, कहिए तो दलते पर लगा दिन, कहिए, चुपए बुठे, घर में कंटी डलकर तलाली करता है, बहेट मु माजी मुझे माप कर दीजिए मैं तुसरे बाड़े की रहा पर माजी, कितने पैसे होते हैं तेरे, साड़े साथ सुछाए साथ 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 समय यलरे, बाकिया अपने पास रख लेना चल फट गड़ ये से राधे क्रिश्ण, राधे क्रिश्ण, मा आज के बाद हम इस मकान मे तो फिर हम कहा रहेंगे बेटे तेरे बेटे के पास में है हम सब अपने साव में रहेंगे जलो कितना आ आलिशान बंड़ा है तेरा है तो फिर किसका है तु तो बहुत बड़ आदमी बन गया रहे तू काम क्या करता है बस ऐसे चोड़ा मुड़ा काम करता रहता हूँ वैसे यह बंगला मेरा नहीं मेरे पाड़नर का है चल आ मा वो देखो मा तुमने तो कहा था पंच साल बात लोटा होगे पंद्रा साल बीत के अभी तक नहीं आए अभी तक नहीं आए तुम हमें भूल के क्या आखर हमारा खुसूर क्या है मत रो मा जब तुम दोनों मिल गए तो पिटाजी भी जरूर मिल जाएंगे जरूर मिल जाएंगे मा रक्ष्मी तुम्हारी प्रारसना ने मुझे मेरी इमा और बहन से मिला दिया सच मुझे ले चलोगे उनके पास जरूर ले चलोगा बस अपिटाजी मिल जाएंगे फिर मेरे सारे अर्मान पूरे हो जाएंगे प्राम सब मिले कर एक नहीं सिंदगी शुरू करेंगे प्यार की जिनदगी लेकिन बुलेट वह लोग मुझे पसंद करेंगी क्यू नहीं करेंगे जब मैंने तुम्हे पसंद कर लिया तो भी तुम्हे तवर ज़रूर करेंगे देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ ये कपड़े और ये किताबें मेरे लिए? मैं पढ़ूँगी लिखोंगी? मैं तुम्हे ऐसा बनाऊँगा कि लोग तुम्हे देखते रह जाएंगी इस्कूज में प्लीज, तुरा साइड में हटिये तो आँ आँ मैं भगवास कर रहा हूँ, मैंडम को डॉक्टर की बस ले जाना है दावा धारू के लिए पैसा निकालो, पैसा तुम इंके कोल लगते हो जो बीच में आगे पैसे मंगने? मैं को लगता हूँ, मुझे पैचाना नहीं, रात के दून एकाथ बत्ती से बाहरा देगे विच्छा, क्या कर रहा है? अपने वकिर साब है, चेहरा से पैचाना नहीं? यह रवने तो मुझे चोरी के केस से बचाय था कलती हो गई साब, माफ कर दो खेतली में हुला साब, एक नम पैचाना नहीं चाहिए साब चाहिए, आपकी ट्रेन आ गईए बैब साब, यह कुछ चोर बदमाज नहीं, हमारे वकिर साब है चल केस से फूट ले, चल फूट ले, फूट ले मीरा, मीरा, या हो अगीता, इतनी तेर कर दी क्या बताओ, एक बदमाज से टक्कर हो गया और मैने ट्रेन मिस कर दी तेरे भाईया है ना, भाईया को चेंबर मैंने रोक के रखा, चलो भाईया, भाईया, यह मेरी सहली है आप? आप, क्या बात है, तुम दोनों एक दूसरे को पहचानते हो क्या? नहीं, वो हुआ यूँ के मैं जल्दी में सीड़ी उतर रहा था और इनसे टक्रा गया, और इन्होंने मैं माफी मांगती हूँ, मुझसे गलती हो गई, I'm sorry अरे वाँ भाईया वाँ, मैं तो तुझसे मिलवाने के लिए लाई थी इसे मगर यहां तो बात, माफ कीजिएगा, और sorry तक पहुच गई है मीरा, क्या बकवास कर रही हो, बैठे आप लो, टक्कर तुम दोनों की हुई, चक्कर चला तुम दोनों का अब चोरी पकड़ी गई, तो बकवास मैं कर रही हूँ क्यूरी, इसी मदवास के साथ टक्कर हो गई थी तेरी उफव, मानी कि नहीं तो, पैट उदर इसे बखबख करने दीजिए, मिस मजुमदार, आप यहां साइन कीजिए आए मेरे साथ, कहाँ एफिडेविट मेरे चेंबर में नहीं, वोर्ट में होगा, डेसर प्लीज में में फर्स क्लास मिलने के बाद भी, आप आप आईपियस जॉन करना चाहती है पुलीस आफिसर बनने का बड़ा शौक है आपको, फिर तो आपकी यह मेरी हमेशा टक्कर होगी वो क्यों? आप पुलीस आफिसर, मैं एक क्रिमिनल लॉयर, यानि कि पुलीस का दुश्मन, टक्कर तो होनी ही है क्या मैं आ सकता हूँ? अरे आप, आये आये मुव मिठा करवाये, खुशकबरी लाया हूँ खुशकबरी? आप आईपीएस के इम्तिहान में पास हो गए सच? ठी मा, मा क्या है रे? जानती है मा, मैं आईपीएस में सिलेक्ट हो गई यह तो बहुत अच्छी ख़वर है नमस्ते माजी गीता को पुलीस की नौकरी मिल गई भगवान का लाख लाख शुकर है बेटा रंजीत, यह तुम्हारी मदद से मुम्किन हुआ है अगर आपकी बेटी तो मानने को तयार ही नहीं वा, मैंने कब कहा कि मैं इसकी बात छोड़ो अब खड़ी खड़ी क्या कर रही है अपने भाईया को बताओगी नहीं अब भी जाती हूँ भाईया, भाईया चिल्ला क्यों रही है आव मेरे साथ बताती हूँ क्या बात है अरे आतो सही राकेश बेटा, यह रंजीत चौधरी है एड़ोकेट, यह मेरा बेटा हलो, हलो चांता है भाईया, मैं IPS में सिलेक्ट हो गई हूँ IPS? यहां, इंडियन पुलीस सर्विस आपकी तहन कमर में पिस्टॉल और हाथ में डंडा लेकर पुलीस ओफिसर बनना चाहती है जिदा, तू पुलीस के नौकरी करेगी? अरे भाई साहब, मैंने कितना समझाया M.A.P.ास करने के बाद प्रोफेसर बन सकती है मगर यह मानने को तयारी नहीं जिदा, यह ठिक कहे रहे है पुलीस के नौकरी में खत्रा ही खत्रा है और फिर पुलीस के नौकरी लड़की होकर तुझे शुभा नहीं देती वा भाईया, याद नहीं बचपन में जब हम चोर पुलीस खेला करते थी तू हमेशा मुझे पुलीस बनाता था और खुच चोर बनता था इतना तेज भागता था कि मैं तुझे पकड़ी नहीं पाती थी अगर तो तू अब भी नहीं पाई गिए तथ अब भला मैं तुझे क्यों पकड़ने लगी खहर मज़ा चौर तुझे ये नौकर्य करने की कोई जरूद नहीं है नहीं भया ये नौक्री मैं जरूर करूँगी मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि तुझे पुलिस की नौक्री करने के ऐसी क्या से रोस पड़ गई जानना चाहता है हाँ अया तुने हमारे लिए इतना कुछ किया है मेरी जिंदगी सवार दी लेकिन मा के आसों नहीं पोच पाया तु तु कहना क्या चाती है पुलिस ओफिसर बनके मैं पिता जी को ढूंड निकालूगी गीता मेरा कोट जाने का वक्त हो गया मैं चलता हूँ अच्छा बेटा गीता रंजीत को छोड़ा नमस्ते माजी नमस्ते बेटा तुझे रंजीत कैसा लगा अच्छा है लेकिन ये तुम मुझसे क्यों पूछ रही हो कीता के साथ उसकी जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी एक बात करके तो देख जाओंगा एक दिन लक्षमी लक्षमी आगए देखो मैं कितना पढ़ना सीख गई हूँ क्या बात है इतना परेशन क्यों हो मा और बहन मिल जाने के बाद ऐसा लगा कि मेरे दुखों का अंत होने लगा लगा मगर नहीं परी बदनस्भी की कहानी फिर से दोर आई जाएगी मैं समझी नहीं किता पूलिस ओफिसर बन रही है यह तो खुशी की बात है मैं लक्षमी यह मेरी बेरहम किसमत का आजीब मजाग है पहन पूलिस ओफिसर और भाई दोन अमर का स्मागलार तुम्हें इस बात का डर है कि वो तुम्हें पकड़ लेगी मुझे इस बात का डर नहीं डर इस बात का है जिस दिन मेरी असलियत का उन लों को पता चल जाएगा तो मेरी बेहन के दिल पर क्या गुश्रेगी? मा के दिल पर क्या गुश्रेगी? तुम काली चरन सेट को छोड़ क्यों नहीं देते? इसलिए कि वो मुझे नहीं चोड़ेगा मुना के रहा पर मैं बहुत दूर निकला हूँ लक्षमी टॉटना मुश्किल है अब तर सिर्फ बरबाद हो जाना ही लिखाए मेरी किसमत नहीं ऐसा क्यों सोचते हो? एक दिन सब ठीक हो जाएगा अगवान करे ऐसा ही हो लेकिन तुम मुझे से एक बादा करो अगर वो लोग मुझे छोड़कर चलेगे तुम कभी मुझे छोड़कर नहीं जाओगे तुम तो मेरी जिंदगी के मालिक हो तुम्हे बाला छोड़के मैं कहां जा सकती हूँ आप नमजी याद किया है? हाँ जीत सेंग मकाव से कुफिंग आया है आज रात को ही उसे डिलिवरी देने होगी कितने? उसका जहाद सीबर्ड डायमंड हारबर पर खड़ा रहेगा मैंने उसे ख़बर बिच्दी है कि तुम ठीक नौ बजे सप्लाई लेकर वहाँ पहुच जाओगे पर रुप चंद का आदमी आया है लुप चंद का आदमी दैट इस जीत सेंग आने दो आने दो आईये साब गुड़ इवनिग गुड़ इवनिग गुड़ इवनिग बट तुम जीत सिंग नहीं नहीं फिर तुम कौन है अब लड़का रूप चंद का लड़का ओ आई सी दिल बहुत बड़ी है ना इसलिए डाडी ने हमको भेजा है मगर तुम 20 मिने पहला आ गया वह ओ क्या के गारी बहुत तेज़ चला तो ना इसलिए ओ माल लाया आ माल लेकिन हाँ गेट आउट आउट असली माल लाया हूं अब बेहोश हो जाएंगे वाट हाँ समझा समझा देखेंगे देखेंगे हुआए हुआए परसमालो, मैसे ठीकाने लगादा हुआ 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 हाँ! हाँ! ठिक से देखो! कूफिंग ओपि धो तो पूर। हौफिंग कूफिंग ? हाँ लेकिन आप तो बहुत बधल गए हैं लॉट ओफ चएंज क्यासचीं, क्यासचीं ऐसा लगता है कि आपकी उमय बहुत कम हो गевой ने हॉमयर कम हैं अरे ये क्यों नहीं कहता हम फिर से जवान होगे आए जवान? लेकिन ना तुमको एकिन नहीं आदा ना तुमको मालोने जवानी लाने के पास ते हमने क्या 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 तुमारी बीवी का उमर बताओ पूरा बीस लाग का माल है मिस्टर कुफिंग सकेटरी येस पॉस ये रख लो और इनको 20 लाग का हीरा दे दो मगर उन हीरो का तो हार बना कर अपने अपनी स्वीट सिक्स्टीन को दे दिया है बैस कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं जित सिंग हम तुम को हीरा जरूर देगा एकर उससे पहले तुम हमारी स्वीट सिक्स्टीन से मिलो स्वीट यस्टीन निल जाए जो Sweet Sixteen, Sweet Sixteen, जीवन बन जाए रंगीन वो जिसके साथ रहे हो उसकी हर रात हसीन मेरा नाम Sweet Sixteen, Sweet Sixteen, जीवन में कर दूर रंगीन मेरा नाम Swit 16, Swit 16, जीवन मैं कर दू Rangin मैं सिकी साथ हुं, हो सिकी हर डात हतीन मेरा नाम Swit 16, Switch 16, जीवन मैं कर दू Rangin दिल जाए जो Swit 16, Swit 16, जीवन बन जाए Rangin क्या होगा तो नहीं है क्या होगा आशोरत का क्या होगा आशोरत का अभी मजा लियान जो तूने हुस्न की जन्नत का जीवन ही का है निलेन जो चहरानम कीन मेरा नाम स्विक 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 जीवन मैं कर दू रंगी मेरा नाम स्विक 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 जीवन मैं कर दू रंगी क्या जो उन्हें जीवन मैं मैं कर दू उन्हें जीवन मैं कर दो रंगी में जीवन मैं कर दो रंगी प्रवावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा दिल जाए जो स्वीट सेक्स दीन, स्वीट सेक्स दीन, शीमन बन जाए रंगी खिल दिकली लाओगे, तुम भी खिल खिल जाओगे खिल दिकली लाओगे, तुम भी खिल खिल जाओगे, मुरजाए भूलो के सण, तुम भी मुरजा जाओगे हर कल जवाण होके सुन, मिले चुपरसिन मागजबीन, मेरा नाम स्वीट सिर्थिक्सिन, जीवन में करदू रंगी मैं जिसके साथ रहूं हो उसकी है रगात हसीन मिल जाए जो स्वीट सिक्स्टीन, स्वीट सिक्स्टीन, जीवन बन जाए रंगीन वो जिसके साथ रहे हो उसकी हर रात हसीन मिल जाए जो स्वीट सिक्स्टीन, स्वीट सिक्स्टीन, जीवन बन जाए रंगीन दिल जाए जो स्वीट सेक्स्टीन, स्वीट सेक्स्टीन, जीवन बन जाए रंगीन असली पिस्टॉल तो इदा रहे बुलेट? आँ बुलेट चलाकी नहीं करना माल की डेलिवरी तो जीत सेंग ने दे दी, दाम तुम दोगे दाम? वीज लाग के हीरे मगर माल की देर है? माल दाम हजम कर गए तो फिर हम हीरा क्यों देगा? तुम्हें देना पड़ेगा कुफिंग यह खुबसरत तिद्लियां देख रहे हो ना इनके हाथ जितने नाजुक है इनके हाथ की पिस्टॉल इतने नाजुक नहीं है अगर गोलियां चलेंगी तो तुम्हारे बदन पर 36 सुराख बन जाएंगे थड़ी सेहरो देता हूँ यह लो चलो अब एक पते की बात सुनो कुफिंग जलीस अपना जहाज लेकर सहरत के पाथ चले जाओ यह तो थोड़ी देर बात को सल पुलिस तुम्हारे चहाज में चापवा मारेगी पस्टॉर जीट सिंग अमरा वीचला का हीरा चला गया मिस्टर कूफिंग तुम्हारा तो हीरा गया है मेरा तो वीचला का माल जला गया मैं अबने सेट को क्या जलाब जूँगा पीस लाग का माल चला गया इसकी मुझे परवा नहीं है जीट सिंग लेकिन मैं ये बेज़दी परदाश नहीं कर सकता जैसे भी हो हमें बुलिट से बदला लेना है और उससे चॉलिस लाख फुसूल करना है इसका तो सिर्फ एकी तरीका है बोलो मैंने सुनाया कि बुलिट की मा और बहन उसके साथ ही रहते हैं अगर हम उन दोनों को उठा लाएं तो बुलिट खुद बाखुद नहीं जीट सेंग नहीं हमारी दुश्मनी बुलिट से है उसकी मा बहन से नहीं कोई और तरकीप सोजो बुलिट मेरा पेटा बनकर गया था ना कूफें के पास बताता हूं पेटे हलो बुलिट है बुलिट? कौन बुलिट? यहां तो कोई बुलिट नाम का आदमी नहीं रहता तुम जूट बोल रही हो बुलिट से कह देना अगर जिन्दा रहना चाहता है तो हमसे दुश्मनी मोलना ले अब क्या क्या रहे हैं मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा है कौन है आप? मैं? बुलिट का बाप बुलिट का बाप पता नहीं कैसे आदमी फोन करते हैं? कि इसका फूनता वा? पता नहीं किसी बुलिट को ढून रहा था बुलिट को? वाँ उसे मार डानी की धमकी दे रहा था मैंने कहा भाई यहां कोई बुलिट रहता नहीं लेकिन मौ मानने के लिए तैयारी नहीं जब मैंने पूछा आप कौल है तो कहने लगा बुलेट का बाप अखिर ये बुलेट है कौन? तु जानता है उसे? अब मैं भला कैसे जानूंगा? कोई रॉंग नमबर लग गया होगा खैर जाने दे बहुत राथ हो गई है चल खाना खाले माप मैं खाना खाके आया हूँ तुम दो खालो अरे आओ आओ बुलेट आओ डिकोस्टा हाँ सेट जी बुलेट को वो अपनी दावत वाली खुशकबरी दे दो ऐसी ख़बर? बुलेट रूपचान ने हमारे सेट जी को काली पूजा में शामिल होने की दावत दी है यह दावत नहीं है सेट जी आपके लिए बिचाएगा एक जाल है यू आपके बदले मैं वहाँ जाओंगा तुम? नहीं नहीं आशर जी हाँ उसकी यह जुर्ट तेरी मा को फोन पर कहता है कि मैं बुलेट का बाप बोल रहा हूँ इसलिए मैं इस मौके का फाइदा उठाना चाहता हूँ उसी के घर में उसी को खत्म करके मैं मा की बेसेदी का बतला लेना चाहता हूँ काली चरन ने खबर भिजवाई है कि वो बिमार है इसलिए वो पूजा में आने ही सकता लेकिन वुपना आदमी ज़रूर बेजिए ए अदिकों है it अविये तो आप अची तरह समझी गए होँगह सिए आज बुलिट्ट वापिस नहीं जाएगा कर्ट अधा सारहे इंतिजाम हो गया वही तो आपको दिखाने जा रहा हूं आये आये सेट जी यह देखिए इस सब अनार यहां सजा दिये गए हैं और इस तीन नमबर अनार के नीचे एक बाम फिट कर दिया गया है जैसे बुलेट इस अनार को जला है आप ये तीन नमबर का स्विच दबा दीजिए बस देरे एक धमाका और बुलेट खतम यह खून मेरे ही आतों करवाओगे सेट जी देवी की बूजा आपी की आतों से होती है बली भी आपी को चड़ना नहीं पड़ेगे जैसी मा की इच्छा आओ आये वेल्कम वेल्कम जेटी यही है मिस्टर बुलिट वेल्कम एल्कम थैंक्यू प्छंसट आपके आने से मुझे बहुत खुशी हुई है बुलिट आपके कारणामों की मैंने बहुत तारीव सुनें क्या सुना है यही की बुलेट एक चीता है चीता गलत सुना है अपने चीता मक्कार और वेइमान होता है छुपकर वार करता है लेकिन बुलेट रॉयल दिंगोल टाइगर है छुपकर नहीं दाहाड करवार करता है कि वाग्का ही आब बादर है वही मैं तो सिर्फ इतना चाहता हूं कि हम दोनों अपनी पुरानी दुश्मनी भुला दे और एक दूसरे के दोस्त बन जाए पहले सोच लीजिए सिर्जी आप दोस्त बनना चाहते हैं या बाप हरे वो तो मैं यूही खुछ से मैं कह गया था वैसे भी तुम मेरा मतलब है कि आप मेरे बेटे की उम्र के ही तो है पूजा मंडप में नहीं चलेंगे जरूर चलूंगा कालिमा से बरसों पुराना रिष्टा है आज पूजा में शरीक हुने का मौका मिला है हुआ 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 है भूला नहीं मा हर पल तुझ को याद किया मैंने तेरा तर्शन बहुत दिनों के बाद किया मैंने नाचोरेगा औरे आज खुशी का है दिन भूला नहीं मा धोल बजा तीपक जला आरती तेरी उतारी मैं तो रहा हूँ बच्पन सही ए मा तेरा उजारी चर्णों में तेरे ही बीते मेरे पल चिन भूला नहीं मा हर पल तुझ को याद किया मैंने तेरा दर्शन बहुत दिनों के बाद किया मैंने नाचोरेगा औरे आज खुशी का है दिन भूला नहीं मा पाँ पाँ... बाँ भूला नहीं माँ बच्शन आयारी फर आप प्रणियों पाँ प्रखा तुने जिस हाल में उस हाल में मुश्कुराया रहूं तहीं चिंता नहीं सर पे है मा तेरा साया सारे जहां में नहीं कोई मा तेरे बिन भुना नहीं मा ठर पल तुझे को याद किया मैंने तेरा दर्शन बहुत दिनों के बाद किया मैंने तुम बहुत अच्छा बजाते हो आपको अच्छा लगा मेरे साथ बजाओगे जी हाँ अच्छा बाद मेरे साथ लिए तन कर देखे जास्टे अच्छा ये कावाँ फ्रश्चा कर अच्छा नहीं है जो ही होगा अच्छा होगा तेरी क्रिपा हो तो क्या काम है फिर कठिन घुला नहीं मां हर पल तुझ को याद किया मैंने तेरा दर्शन बहुत दिनों के बाद किया मैंने ना चोरेगा औरे आज खुशी का है दिन घुला नहीं मां हर पल तुझ को याद किया मैंने तेरा दर्शन बहुत दिनों के बाद किया मैंने ना चोरेगा औरे आज खुशी का है दिन तुझ को याद किया मैंने तेर जी आए इस्क्यूसी में स्टी बुलिट अमारी रसम के वह ताविक चीफ गिस के हातों आतिश बादिश जला जाती है आए श्रू किजिए प्लीज कि कि कार जो जा एकार जात बुलाव औरे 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 पार। लिएर सी कर दिए 嗯 है भ Navy कि खुले मैदान में लड़ने की हिम्मत नहीं हुई सेट इसलिए मा की पुजा में बुलाकर धोके से मनना चाहते दिया मैं चाहू तो तुम सब को कुट्टे की मौत मार सकता हूं लेकिन मा के समने खुन खरावा नहीं करोगा इसका हिसाब बाद में लोगा चलो आपकी जरा सी भूल से हमने ये सुनेरा मौका खो दिया वरना ये बुलिट बचके नहीं जाता जाने मुझे क्या हो गया था जीट संग नहीं क्या था उसके गीत में कि मेरी आत्मान पे चैन हो टी मेरे पीते हुए दिल मेरी आँखों के सामने आ गए मेरी पत्नी मेरा पेटा मेरी पेठी ओफो मैं आपकी जजबात को अची तरह समझता हूं सेट जी लेकिन अब ये बुलिट बुलिट हमें नहीं छोड़ेगा कमी नहीं इसी तरह मेरा भाई भी एक दिन मारा गया था और अगर आज तुम्हें कुछ हो जाता तो चलो तुम्हें मेरी फिकर ना सही लेकिन अपनी मा और भेहन का तो ख्याल रखो देखो लक्षमी इस वक्त मैं तुम्हारी बगबग सुनने के मूड में नहीं हूं मुझे क्या हो गया था मेरा दुषमन मेरा चाली दुषमन मेरे सामने था मैं इसली क्यों काली माता कासा मेरा हाथ रूप गया अच्छा हूंज हो। नहीं तो खून के जुरम में पकड़े जाते प्यर हो गया is अधाल टीक हो जाれ कल रखी का दिन है कितनी देर लगा दिया करूं भाई रास्ते में ट्रैफिक जैम था और तुम तो जानती हो एक बार ट्रैफिक जैम हो जाए तो बस आओ आओ बैठो कि अग्या कि मैं नजाने कब से तुम्हारे इंतजार कर रही थी अच्छा बड़ा मजा आया सुनकर क्या मतलब एक खुबसूरत लड़की मेरे लिए इंतजार कर रही थी यह सुनकर मजा नहीं आएगा अब किसी नाने का टाइम दिया हो तो इंतजार को करना ही पड़ता है न महाशे चाहे वो दुश्मन ही क्यों नहीं तो क्या लेकिन बहुत प्यारा दुश्मन ऐसा तो थोड़ा प्यार कर लें तामने देखो अच्छिन हो जाएगा तो चलो किसी ऐसी जगह चलते हैं जहां क भाई अभी तक नहीं आया आएगा बिटी तेरा भाई जरूर आएगा पंद्रा साल बाद मिला है और वो तुझसे राखी बनवाने ना आए ऐसा तू ही नहीं सकता है भाई आ गया ए गिता आओ भाई अरे तुम्हारे हाथ में क्या हुआ है पाउं फिजल गया तब और इनका परिचे कहा ना तुझा लक्ष्मी बस और कोई परिचे नहीं ठीक है मैं खुदी पूछ लेती हूं तो मैं तुम्हें क्या कहके पुकारू भे लक्ष्मी मैं तुम्हें भाई कहकर पुकारूंगी एई क्या बख्वास करी तू चुपकर और बैठ यहां पंद्रा साल के बाद आज मैंने राखी का दीब चलाया है पंद्रा साल तक मैं अपने भाई के लिए मंगल कामना करती रही और हर साल राखी के दिन आसुबाती रही आज मुझे अपने आसों की कीमत मिली है आज मैं आप लोगों को उन क्रिमिनर्स के बार में बताने जा रहा हूं जो इस शहर के सभी क्राइम्स के साथ इंवाल्व हैं लेकिन उनके खिलाफ कानून के पास कोई सबूत नहीं लाइस आफ स्टार्ट दप्रोजेक्टर यह है सेट रूपचांद काली माता के परमभक्त है यह तिखावे के लिए कई ऑफिशिल बिजनेस है इनके लेकिन असली धंदा है एरा सोना है हेरोईन और कोकें की स्मगलिंग आज सी नेक्स्ट यह है जीत सिंग रूपचांद का सारा दंद यही चलाता है नेक्स्ट चेट काली चरन समाज सेवक अनात अश्रम पतित अश्रम लोग कल्यान संग और नजाने क्या क्या चलाते हैं मगर धंदा उनका वी है जो रूपचांद का है यू मेन अनदर डॉन एक्स्ट लीच्ट लेक्स्ट यह डिकोस्ट और जीट सिंग यू राइट लेकिन कुछ दिनों से उनके हां एक और आदमी आया है जो उनका सब काम करता है देखो यह यह बुलेट है पुलेट इसका नाम पुलेट है मिस गीता इनने से किसी का भी नाम असली नहीं है गिजिर जैसा रंग बदलता है उसी तरह यह नाम बदलते हैं पैसे के जोर पर इन लोगों ने सब का मूँ बनकर दख्खा है लाइस आओ यह सब समाज और देश के दुश्मन है लेकिन इनको पकड़ना इतना असान नहीं मिस गीता सर यह केस मैं तुम्हें सोप रहा हूं और मुझे यकिन है तो उन्हें पकड़ने में जरूर कमियाब होगी इतनी बड़ी जिम्मेदारी मुझे जरा सोचने का मौका दीजिये सर बहुत सोच कर इतुमे मैं एक केस दे रहा हूं वैसे तुम अगर डर गई हो तो अगर मैं डरती होती तो पुलीस अफसर नहीं बनती सर मैं आपको वचन देखी हूं रूप चन काली चरण कीट सिंग और बुलेट को हथकड़ी पहना कर आपके सामने लाकर खड़ा कर दूगी मैं आ सकता हूं रंजित अरे भाई साब आप आए आए कैसे आना हुआ बैठे मैं तुमसे कीटा के बारे में कुछ बात करने आया हूं मुझसे कहिए रंजित कीटा मेरी एकी बेहन है वो हमें जान से विज्यादा प्यारी है अगर उसे तुम जैसा जिवन साथी मिल जाए तो हमें बहुत खुशी होगी तुम्हे कोई अतराज तो नहीं बहला मुझे क्या अतराज हो सकता है बहुत बहुत शुक्रिया रंजित तुमने बहुत बड़ा बोच मेरे सर से उतार दिया वाकि मेरी बहन बहुत खुश्नसीब है शगुन के तौर पर नहीं नहीं इसकी क्या ज़रूरत है प्लीज रंजित शगुन को ना नहीं कह दे थैंक्स एक और इलतचा है हुकम कीजिए मेरी कोई गलती की सजाब मेरी बहन को मत देना यह आप क्या कह रहें भाई साब इंसान होना प्लाती तो होई सकती है बाई रंजित लक्षमी आती हूँ लक्षमी क्या बात है लक्षमी अरे बड़े खुश नजर आ रहे हूँ अभी अभी मैं गीता की शादी रंजित से ताय करके आ रहा हूँ यह तो बहुत खुशी की बात है कहां शादी की शॉपिंग करके मैं घीता और मा को चौका देना चाहता हूँ चलो जल्दी अले दर्वाजा मन क्यों है तर्में कोई है नहीं क्या क्या बत है तर्में कोई है यह नहीं मा घीता अया तुरा असली परिचय मुझे पुलिस रिकॉर्ड से मिल गया है मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि तू इतना नीचा गिर जाएगा तेरी इस बाप की नगरी में मेरा और मा का रहना नामुम्किन है आज से तुम्हारा हमारा कोई रिष्टा नहीं क्या हुआ? कहां गए गो लोग? कीता मा को लेकर घर छोड़का चली गई क्या? हाँ, वो पुलिस ओफिसर है वो जाना चाहती जाए लेकिन मा को ले जाने का अब क्या हाक है उसे? मा सिरी बुस्की नहीं, मेरी भी है तुम्हें ही ठरो, मा भी आता हूँ उनको ला रहे हूँ मा को बापस लाने है तुम? तुम दोनों मुझे छोड़कर क्यों चले आए? इसलिए कि तेरी गुनेगार जिंदगी से हमारा कोई तालुक नहीं अगर तुने ये रास्ता क्यों अपनाया भाया? तुझा ना चाहती है आ मेरे साथ देख क्या दिखाई देता है? बस्ती उस बस्ती में मेरा दम खुडने लगा था जब-जब मैंने सर उठाकर जिने की कोशिश की मैं रॉन दिया गया लेकिन वहां भी इंसान रहते हैं नहीं मुर्दे रहते हैं चलते फिरते सास लेने वाले मुर्दे जो सिंदेगे के नाम पर एक बदनुमा धबबा है पैसे वाले जब चाहे उन्हें खीड़े मकोड़ी की तरह मसल देते हैं एक ना एक दिन कानून के हाथ तेरी गिरे बान तक पहुंच जाएंगे ये कानून वानून छोड़ गिता इसमें कुछ नहीं है चल मेरे साथ घर चल नहीं तेरा और मेरा रास्ता अलग-अलग है तेरे साथ मेरा कोई संबंध रहे अरस्तन है तो भाय से जादा फर्स त्यारा है तुम्हे कोई बात नहीं लेकिन मां तो सिर्ष तेरी नहीं मेरी भी है नहीं रकेश तेरे साथ नहीं जा सकती मां अग्षा मत बोल मा ऐसा मत बोल देख तेरा बेटा तुझे लेने आया है ते साथ चल मा मैं दुनिया के सारे सुख सारी खुशा तेरे कदमों पे लागा रख दूगा तेरे पाप की कमाई के सुख भोगने से मैं मर जाना बहतर समझती हूं मां मां अपने बच्चे के लिए जान भी दे सकती है उसकी भलाई के लिए अपने सीने को चट्टान भी बना सकती है अगर तुझे मां चाहिए तो तुझे ये बेईमानी का रास्ता छोड़ना होगा मुझे समझने की कोशिश कर मा मैं मजबूर हूँ मेरे लिए रास्ता छोड़ना मुम्किन नहीं तो भे तेरे गुनाहों के धेर पर बैश्ट कर तेरी मा क्या नाना मेरे लिए भी मुम्किन नहीं ठेरो भया इससे वापिस ले जाओ इसका मतलब रंजीत को सब कुछ मालूम हो गया एक दिन सारी दुनिया को मालूम हो जाएगा दुनिया की मुझे कोई परवा नहीं देख भया तु मेरी बात मान ले अपने आपको कानून के हवाले कर दे तंजीत ने कहा है कि मरसी पेटिशन करके तुझे बचाया जा सकता है भीक में दी हुई इस जिंदे की जीने से मैं मर चाना बेतर समझता हूं आया आज से तु मेरी लिए भी बुलिट बन गया बसकुरो बुलिट बहात हो गया जाओ तु में हुआ क्या है स्मझत मैं मुझे बहुत खुथ समझा दिखाया था वे सपने में माँ भी बहन थी एक खुशाल घर था उस घर में राकश भी वापस आगया था आज अज वह सपन कटाद गया वे राकश मर गया और रह घान ये बुलिट अकेला एक तोम अकेला नहीं, मैं तुम और नहीं पीने दूंगी अलो, बुलेट तुमारे अपरेशन में जाने का टाइम हो गया, बुलेट मा आ रहा हूं मैं तुमें इस हालत में नहीं जाने दूंगी आम और राइट लगता है कि नौबे तक पहुंचाएं आवाक्षा यह क्या है बुलेट मैरे पिदाजी का आशिरवान नहीं इसमें उनकी तस्वीर है पंदरा सलसुन का कोई पता नहीं जबा बोच्रा कावी, मैं बुलेट को ख़वर करके आता हूं बुलेट उनकी गाड़िया आरेंगी जैसे ट्राक इदर से गुज़एगा, मैं गोली चलाऊंगा ट्राइबा को गोली लगते ही दामोदार और घंशम ट्राक लेके भागेंगे भागेंगे बुलेट अटाइबा युलेफ़गा बुलेट भुलेट झाल झाल एई चलाओ ये साली पुलिस कहां से आ गई कि गाने लगा दू इने? नहीं, देखते हैं वो लोग क्या करते हैं ट्रक में क्या है? माल है तलाशिलो पास्टर्ड भागने के कुशिश करता है अरे सेम् अट्रा को कबजे में ले लो साली ने तो पूरा काम ही बिगड़ दिया मैं इसे जिन्दा नहीं छोड़ू का यहीं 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 कुल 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 यह तुमने क्या क्या बुलेट मेरे हाथों से पिस्ताल क्यों चीनली मर्द होकर आउरत पे गुली चलाते हो वह आउरत नहीं उस्छाली पूलिस शाट आप, बुलेट तुम्हें क्या हो गया? पागल हो गया है क्या? हाँ हाँ मैं पागल हो गया हूँ ऐसा सुनरा मौका हथ से निकल गया है, पुलिस को ख़बर किस ने दी, किस ने की हमसे गददारी नहीं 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 गद्दर ही कुन करेगा वो आपने यूज्वाल राउंड पर आये हूंके आज हम पुलिस वालों को ऐसा सबग दे सकते थे कि हमेशा याद रखते लेकिन उस लरकी को देखकर नाजने तुम्हें क्या हो गया उसे पैचनत हो क्या नहीं मुझे खर छोड़ दो सेट जी से नहीं मिलोगे कल मिलूँगा आज मैं ठक गया हूँ मुझे सिर्फ एक बात का डर है बुलेट किस बात का खनिया और दमदन ने अगर पुलिस की मार खाकर सब कुछ बता दिया तो क्या होगा जब तक मुझे खोलोगे तुम दोनों को में नहीं छोड़ूंगी बताओ ड़का मालिक कौन है पानी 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 पोल ड़क का मालिक कौन है पोल हम लोग तो कुलिय वजूर मालिक का नाम हमें नहीं मालुम पहले मालिक का नाम बता फिर तुझे शर्भब भी मिलेगा बोल बताता हूं मुझूर मैं बताता हूं बोल उसका नाम है सेट रूपचन मालिक एसिस्टेंट कमिशनर रहे हैं क्या उस रात हमारा तो कोई आदमी नहीं पकड़ा गया था फिर पुलिस यहां क्या हुआ हो सकता है काली चरण के गैंग का कोई आदी पकड़ा गया हो और उस सालेड़े पुलिस को हमारे बीचे लगा दिया हूं कमिशनर साब का अंदर लेओ मालिक वो साहम नहीं मेम साब है ठीक है अंदर लेओ अच्छा उजूर लेटी पुलिस आफिसर कोई नई भरती होई होगी देखते हैं चारा जाइए मेम साफ आपको बुलाया है नमस्ते जी आयो बैठेए सिर्जे नमस्ते तुम मेरा मतलब है आप कुछ खयाल मत कीजेगा मैंने आपको तुम कहके पोकारा कोई बात नहीं कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं पैठिये आप जैसे समाज के जाने माने लोगों से जान पहचान रखनी चाहिए इसलिए चली आई यह तो हमारी खुश किस्मती है मुझे बड़ी खुशी हुई कि एक लड़की होकर आप पुलिस के इतने बड़े ओहदे पर पहुँच गई है तेंक्यू रूप चंची कल रात टाइमन हबर रोड पर एक ट्रक पकड़ा गया जिसमें काफी गैर कानूनी माल था दो आदमी भी पकड़े गए और उन्होंने बताया कि माल आपका है क्या कह रही हैं आप देखिए मिस मारा कोई आदमी गैर कानूनी काम नहीं करता है यह सरा सर उन्होंने जूट बोला है मैं अच्छी तरह जानती हूं लोगोंने जूट नहीं बोला तो अब क्या करना चाहती है हमें करिफतार करेंगी जी नहीं अभी किरफतार करूंगे तो जानती हूँ आप लोग छूड़ जाएंगे इसलिए चेतावनी देने आई हूँ आइंदा के लिए होश्या रहेगा आपने मुझे याद किया सर जी हाँ बुलेट कल पहली बार हमारा काम तुमारी वज़े से अधुरा रह गया कौन सा काम तुमने डिकोस्टा से पिस्तोल छीन ली और इसी वज़े से एसी पी गीता बज़ गई वो मैं कोई बात नहीं बुलेट अरे शत्रंज के खेल में तो ऐसा होता ही है मोरा कभी आगे आता है कभी पीछे जाता है लेकिन या अधूरा काम अब तुम्हें पूरा करना है बुलेट मुझे यानि मैं गीता को जान से मार डालोगे मापकी जिगा सर्जीब ये काम मुझ से नहीं होगा क्यों क्यों कि बच्चों और अड़तों पर मैं हाथ नहीं उठाता ओ आइसी ठीक है ठीक है ठीक है तुम्हें अपना उसूल तोड़ने की कोई जरूरत नहीं को मारेगा कौं तुम मारोगे डीकोसटर कि मैं आ तुम और मारने का मौका बनाएगा बिलेत क्योंड़ परसो रात को क्रिसमस के मौके पर हमारे होटेल में एक बहुत बड़ा जसन मनाया जाएगा उसमे तुम और लक्षमी डांस करोंगे एसी पी गीता को भी इन्वाइट ये खबर सुनते ही जीट सिंग भी आएगा मुझे मानने के लिए अरे ये तो और भी अच्छी बात है हम एक ही तीर में दो शिकार करेंगे दो जीट पुलीस को मनना हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है और गीताब एक पुलिस कॉंस्टे टिकोस्टा जशन की तयारी धुमधाम से होनी चाहिए हाँ हलो मैं ऐसे भी गिता जी से बात कर सकता हूं बोल रही हूं अज रात को हुटिल टावर पैलेस क्रिस्मस पाटी में आप जा रही हैं आपको किसे मालूँ जीव मुझे मालूँ है आप कम बोल रहे हैं सुनिए अ अब वह मत चाहिए गा आपको माड़ डालने का प्लाइन मनाय गया है पिर तो ज़रूर जाओंगी लेकिन आप कुछ बोल रहे हैं हलो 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 कि अश्चा जयू कर दो हुआ हुआ है हुआ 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 है किसका निशाना कौन बने ये दो न जाने कोई ये किसा रात का राज ये रात का ये जिर में लकातिन गाते आँखों में आँखों बाते ये जुर मिलबाती गाते आँखों में आँखों बाते किसका निशाना कॉल बने ये तो न जाने कुई ये किस्ता रात का राज ये रात का ये किस्ता रात का ओ राज ये रात का अरे रात यहां नहीं सूती अरे ठूबाई यहां नहीं होती होता है हर सौधा यहां अंधेरों में दिल की जगबात का, तरके सौबात का किसके हाथों कौन भिके, यह तो न जाने कोई ये किस्सा रात का लालालाला... अरे सोच के करना यारी यह सारा जहाशी कारी अरे सोच के करना यारी यह सारा जहाशी कारी अपनों पर अपने ही बैठे निशाना लगाए पता ना बात का ना तो हालात का वक्त करूं कब बदले यह तो न जाने कोई यह किसा रात का राज यह रात का यह किसा रात का राज यह रात का यह जिल में लका दिल गाते आँखों में लाखों बाते सबीटाइब, प्रफीर प्रे रियुदे जुच भी यठिर ने या बलुदय कैल कई गिस विए रभा ने हम पार,ंव में यह रहा हम आदगा है दिए को उंब जो रहा हम आदगा राज ये रात का ये किसा रात का ये किसा रात का राज ये रात का भाया! भाया! जोट! क्यों गोली चलाई तुने? बोल! क्यों गोली चलाई? अरेस्टिम और गोली चलाई अरेस्टिम और गोली स्टेशन यहां अभी अभी जिस डांसर को गोली लगी वो कहा है? गोली? गोली उसको नहीं लेगे मैडम सिर्फ कप्र के पास से निकल गई वो घर चला गया वो आइसी वो घर चला गया जी अब तुम घर जाओ लक्षमी नहीं बुलट तुम्हें असालत में छोड़की मैं नहीं जाओंगी मुझे कुछ नहीं हुआ है गोली निकल गई है और घाव भी मामली है अगर घर में मा और गिता आगी कोई तो रहना चाहिए न नहीं मुझे यहीं रहने दो देखिये फिलहाल इनको गहरी नीत की ज़रुवत है मैंने इन्हें नीत का इंजक्शन दे दिया है इसलिए कोई नहीं रह तो अच्छा है ठीक है मैं जाती हूँ क्यों डॉक्टर खत्रे की तो कोई बात नहीं है शुक्र कीजी सेर जी गोली हड़ी के बगल से निकल गए अच्छा अच्छा रुपया पैसे की चिंता नहीं करना लेकिन बुलेट ठीक हो जाना चाहिए डॉन्ट वरी सेर जी मामली सा घाव है कल सुबह तक ठीक हो जाएंग अच्छा ठीक है हम देखकर आते हैं चलो थैंक्यू डॉक्टर यह क्या है इसके पीता का अशिरवात पीता का अशिरवात जी हाँ इसमें इसके पीता जी की तजबीर है जो पन्रा साल से लापता है अच्छा देखते हैं अगर को बिन दो जब यह वही लड़का है वही लड़का ही यह क्या वसे जी आफी बलड़का है इसके बाप को जैल भिजवाकर जैसे मैं इसके मां के पास पहुंचा तो इस साब के बच्चे ने कटारी मार कर मुझे लंगडा बना दिया यह क्या कह रहा है या दिकोस्टा तब से हर पल हर घड़ी मैं उसे ढून रहा हूं लेकिन यहोनी यहोनी भी कभी कभी शत्रंज की चाल खेलती है वही साब आज मेरे आस्तिन में पल रहा है मेरे सेट जी आपका है तो इस हरम जादे की दोंडों टांगे कट दू नए डिकोस्टा नए यह शुबकाम रूपचन करेगा रूपचन आ रूपचन यह रूपचन बुलेट के खून का प्यासा है वो यह मौका हाथ से नहीं जाने देगा और हम भी इस मौके का पूरा फाइदा उठाएंगे बुलेट की कीमत होगी पंद्रा लाक रूपईया जाओ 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 अभी अभी इसी वक्त रूपचन को फोन करो जाओ जाओ अलो तुम्हारा दुश्मन बुलेट हमारे कबजे में है साओदा करोगे कैसा साओदा बुलेट का साओदा हाँ पंद्रा लाक मिलेंगे लेकिन बुलेट मुझे जिन्दा चाहिए जिन्दा मिलेगा रुपया लेकर राज के बारा बाजे बुलेट को खरीदनाएंगे उन्हें बुलेट चाहिए लेकिन जिन्दा मुझे मारने वाला भी तक पैदा नहीं हुआ कली चाहिए मुझे नहीं मालूमता तु ही वो हराम जादा मदलाल है जिसे मैं बंद्रा साल से ढून रहा हूँ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है अल्कोटे उड़ा दो तुझे है रिवॉल्वर हटादो डिकोस्ता बुर्दा बुलेग का दाम रूपचाने कवडी भी नहीं देगा ले जाओ इसको शायद बो लोग आगाए इशारा करो लगता है यह इशारा उनका है बोट उदर गुमाओ बोट उदर लो बस बस रोको रुपचंद सेट आपके दुश्मन को लेकर आये हैं कहां है वो देखिए नाव में बदा है पैचाना है हां पैसा देख लो देखने की ज़रूरत नहीं है हमें अब पर पूरा वरुसा है रसी खुल दो आप अपना दुश्मन समा लिए हम चलते हैं चलो बोट ले जलो बोट गुमाओ अब इसका क्या करें सर इसका विसरजन कर दो थाकि इसके सारे पाप थुल जाएं बोट लट दो सर इसके गले में एक लोकेट है लोकेट देखाओ यह लीजिये का करें तो बड़ी तस्वीर है यह लोकेट तो में आपने बेटे कुंश्मन करें तो जाए है तो पिधाता, इसके पसके 消ा?! इसे मचलो, वोँाइ własन दिकरो! प्र मोँाइ उक्रो, वोँाइ से एा! पुछ, पुछ!! को बढ़त mustहुच community! यलो कि तो मार पसके शा? पाता मुझे, अग मनला ऊसे! एसे मेले पिराजी मुझे ।ी मेलेता क рав кур। हुआ बेटा है तुई लाकेश है बुलिट कर दो दो बेटा मैं तेरा अबाका बाप हूँ जिसे पुलिस पकड़कर ले गई थी हाँ बेटा देखो मजे अच्छी तरह बैचानो नहीं वो हरकोबिन बचुंदार हूँ जिसे भागे ने आज रूपचंद बनाती था पेटा जी क्या बगते हो बुलेट जिन्दा है? हाँ सेंजी बादर उससे भी बुरी खबर ये है कि बुलेट रूपचंद का इबेटा है अरे बुलेट का बाप तो हर्प ओ इसका मतलब इसका मतलब रूपचंदी हर गोविन है और सर एसे पी गीता पुलेट की बेहन है अच्छा गीता सुजाता की बेटी है हाहा हाहा अब आएगा मजा सत्रंज की चाल का नया खेल नई चाल क्या काली चरण ही वो बदमाश्क मदनलाल है हाँ पीदाजी इसी मदनलाल ने मुझसे मेरी शराफत की जिंदगी छीन ली जेल का कलंक लेकर मैं बाहर निकला तो हर किसी ने मुझे दुद्कारा हर तर्वाजा मेरे लिए बंद हो गया कि इतने में एक दिन मेरी मुलाकात जीत सिंग से हुई हरकोमन जी आप यहां मुझे लिए में चला मैं जीत सेंग मैं जेल में थाना आपके साथ हाँ जीत सेंग यात आया और सुरहिए कैसे आप जीत पाता है जो साले शरीफों को लुटते हैं बहते हैं कि अधार तर्दर कि कि निकलने के बाद तर्दर की ठोकरे खा रहा हुआ है अरे आज कार की दुनिया में जिन्दा रहना है तो ठोकर ना जीगिए मैं कुछ बुरा काम करूंगा का रहा हुं कि हम उन बặcमाशों को लुटते आस यह इसे का benefits और तेखते ही देखते हैंhur कोंगे बिताजी एन यह रही वो बिल्डिंग पिता जी इसी विल्लिंग के थर्ड फिलोड में रहते हैं तो नहीं आएगा नहीं माओ गिता दोनोंने मुझसे नाता तोड़ दिया है उन्होंने ठीक ही किया है भी अफिर गुनागार शें नाता रखना और मैं भी गुनागार हम दोनों मिलकर अपने पापों का प्राइश चित कर ले और एक नई जिन्दगी शुरू करें क्यों तुझे मन्सूर नहीं पिटा सुनतो किसे मिलना है आपको मुझे पहचाना नहीं सुजाता कौन मैं तुम्हारा हर को बिंद क्या क्या मैं सपना तु नहीं देख रही तुम्हा मैं सुजाता मैं इतनी दिलों के बाद आज हमारी याद है आज भी तुम्हारी सुजाता तुम्हाने इंतजार कर रही है मैं रुम्हारी सुजाता खुब्रों इतनी दिनों के सारे दुख आसों में बेजाने दुख मैं मा मा आपी हाके वाए है इता इते वे पताँ जी है मेरे पताजी हाँ बेटी उस दिन तुझे देखकर मेरा मन पेचेन हो गया था मैंने न सही लेके मेरी आत्मा ने तुझे पहचान लिया था बेटी पताजी को प्रणाउम कर बेटी बस बस मेरी छोटी सी गुड़िया आज पुलिस की इतनी बड़ी अफसर आज मुझसे ज़्यादा खुश और कौन होगा बेटी और मुझसे ज़्यादा दुखी और कॉर्ड होगा पिताजी क्यों बेटी बेटी पुलिस ओफिसर और बाप कानून का मुझरिम बेटी अपने पापों का प्राइस चीट करने ही मैं तेरे पास आया हूँ पिता जी मुझे आशिरवाद दीजिए पिता जी कि फर्ज की रह पर मेरे कदम कभी न डगमगा है मैं आशिरवाद देता हूँ लेकिन बेटी एक पुलिस ओफिसर होने के साथ साथ तुझे एक बेहन का फर्ज भी निभाना है पिता जी हाँ बेटी तेरा भाई गुमरा हो गया है उसे बचाना है ताकि वो बुलिट से फिर राकेश बन जाए लक्ष्मी लक्ष्मी आज आचानक पिता जी मिल गए मैं अब अब ही उन्हें गिता के घर छोड़का ना रहा हूँ तुम सुनोगी तो हैरान हो जाओगी क्या हम दोनों की मुलाकात कैसे हुई लक्ष्मी अरे कहां चली गई तुम काली चलान राकेश बेटा कहा है तु चाहिए दूपर होगा तुम लोग यहां हम तुझे लेने आये हैं बेटा यह घर छोड़कर हमारे साथ चल नहीं मा इस वक्त जाने सकता क्यों अभी तक तेरा गुस्टा नहीं उत्रा क्या यह बादी है पिताजी काली चरण का आदमी लक्ष्मी को जबर्दस्ति उठा कर ले गये हैं क्या हां मा लक्ष्मी को बचाने मैं जा रहा हूं खेर जा भाया लक्ष्मी को बचाना पुलीस का काम है गिता यह काम पुलीस से नहीं होगा मुझे जाने दे नहीं मैं तुझे नहीं जाने दूंगी गिता मुझे सृफ दो घंटे की महलत दे मैं तुझे वचन देता हूं लक्ष्मी क यह आपने क्या किया पिता जी लेकिन गीता गुस्से में पागल होकर वो काली सरण का खून कर देगा फिर उसे बचाना नामुम्किन हो जाएगा उसे रोकना बहुत जरूरी है कौने चोड़ दे मुझे चोड़ दे मुझे भगवान यह क्या हो गया खबराओ मत सुझाता मेरे होते हुए गीता को कुछ नहीं हो सकता मैं जा रहा हूँ कहा? काली चरण के अट्टे कीता को वापस लाने काली चरण! पुलेट! बोल का अलश्मी का चुबा रखता प्रोल लंगना किदा रहा बोल! बोल! मैं बताता हूँ कमीने अगर हिम्मा था तो मेरे हाथ खोल दे फिर आओ एक के बाद एक हाँ हाँ जरूर जरूर एक के बाद एक ही आएंगे लेकिन तुम जैसी खूबसूरत लड़की से लड़ेंगे नहीं प्यार करेंगे एक के बाद एक कुपता गहीं का हराम जरूर चोड़ते! चोड़ते मुझे! चोड़ते मुझे! हाँ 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 आओ आओ A.C.B. साहिबा आओ मुझे तुमारा ही इंतजार था पुलीस आफिसर को किड्नाप करने का नतीजा जानते हो? पुलीस आफिसर? हाँ लो आफिसर का तमगा उतर गया आप तुम आफिसर नहीं रही बोलो तो वर्दी भी उतार दू हाँ फिर तुम पुलीस भी नहीं रहोगी शाट आफ शाबज गीता लाथ मार के साले का मुझ तोड़ दे काली चरन को लाथ मारने का अंजाम जानती हो पिता जी कबराव मत बेटी मैं आ गया हूँ पहचान लिया तुने इससे पहले कि मेरी पिस्तॉल की चार गोलियों में से एक गोली तेरी खोपड़ी उड़ा दे पर देने मैं कहता हूँ छोड़ देने पर देने लगड़ लो बाद लो खल अरे क्यों लात मार रहे हो कोई फाइदा नहीं और अर गोविन तुमारे साथ हमारी दुष्मनी इस सिर्फ दो वज़े से थी पहले तुमारे रहते फैक्टरी का माल मैं चुरा नहीं सकता था और दूसरी तुमारी बीवी जिसकी जवानी ने मुझे पागल बना दिया था तुम्हें जेल भीजवाने के बाद फैक्टरी का माल चुरा कर मैं माला माल तो हो गया लेकिन तुमारी बीवी को नहीं पा सका लेकिन आज ओहो तुमारी बेटी वा बिल्कुल अपनी मा पर गई है वही रूब वही जवानी मैं तेरा खून पी जाओंगा कमीने ए चिल्ला मत उस दिन तो तुम्हारे उस लाउंडे ने तुम्हारी बीवी को बचा लिया था लेकिन आज इसे कोई नहीं बचा सकता कर दो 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 कि भूबुलेट इन सब खंबों में जिन में यह बंदें में नर्मपीट है देखा, बांदो इसे तु क्या समझा, मेरे डेन में आकर मुझे ही मारेगा, बांदो जु किया करतों आकर बांदो एन आकर तु के एिर वार विर वार पर विर विर आकर परेखा वार kyla शिर विर प्विर विर वप्राव सिए्व परे से शियान! यहलो, तरे नहिल झाल्चे, चलो. हुआ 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 है भाइया किता तु पीसाजी को लेके निकल जा ये टानल पुराने ड़क के पास निकलेगा अच्छा भाइया चार दे चार दे साले हारामी कुटे है है हम तुझे छोड़ने के लिए थोड़ी लाएए तर्फ पॉस्ता भाब अभी तक नहीं आया अज़ा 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 शैदो आरा है शैजी जान चलो अज़ा बॉर्ण वाज बॉर्ण बॉर्ण वार्ण बॉर्ण टैर है शचिप अज़ा यज़ा रहा आज़ा इस हराम जाजू को सम्वालो जल्दी वर्षा झामेर जान बोरत जार चान झाला है, बार जार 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 करता है मरिजवान बुलेट ! बुलेट ! कहा कियास वा ? कि यूपजर ञखिग angeई के गार! कि अ य、 यूपियल, इवार! कि यूअरलикा न, अ, यूए खिए है, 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 है अजा रो! रिए! अजानों है! वी एड़िए! वी एड़िए! वी एड़िए! हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है पूसरे जोंसि भी हुआ है जूद को मैं चाहता हूं से तुन्हे बरवास करना चाहा मीन तुझे नहीं च्डूँ में उपाँ जाहा n आ Dudu नहीं में गृट नहीं मुझे माभगड कर दूर नहीं तुझे चांट से नहीं मारूँगा तेरे हार कमिने बल के लिए टेरी Coral के टुक्डे टुक्डे कर दूंगा तो जिन्दा रहेगा लेकिन पाहिच बनकर नाली के कीडे की तारा रेंगता रहेगा नहीं बुलेट मौस को भी बुलाएगा लेकिन मौत नहीं आएगी मुझे माव कर दो भाई ! भाई ! गिदाव ! देख ! मैंने अपने दुश्मान की क्या हालत कीए मैंने इसा ऐसी सजादी है कि आप इसके हाथ किसी भी खुना के लिए कभी ने उठें की है अच्ट ! इंस्पेक्टर, अरेस्टिन, लिगा इसे, अवल दाल, हटकरी बैनाओ, चलो, चलो मेटा, मेरा पिटा किता, अने तुस्टर स्वर्फ दो घंट की महलत मांगे थी मेरे हाथों में हदकरी पैना ले, अया, तेर मत कर किता, तेरा भाई फिर से राकिश बनना चाता है, आरेस्ट में, आरेस्ट में किता, आई से आरेस्ट में पैनल में किता, अनला बढ़ किता, आरेस्ट मीowa थांगे लिया रहाशान। कर दो कर दो